बेगमगंज से हमारे संवाददाता भरत सिंह की रिपोर्ट। एसडीओपी तहसीलदार ने हटवाया अतिक्रमण। नगर बेगमगंज के गर्ल्स स्कूल रोड पर शासकीय सिविल अस्पताल के पास रखी हुई दुकानों के मालिकों के पास दुकानें हटाने के लिए पूर्व में नोटिस पहुँचे थे, लेकिन दुकानें नहीं हटाने पर रविवार को राजस्व अमला दुकानें हटाने पहुँचा तो उनमें हड़कंप मच गया, जिसको लेकर कुछ दिन पूर्व दुकानदारों ने यथावत रखे जाने की मांग को लेकर एसडीएम के नाम ज्ञापन भी दिया था। लेकिन रविवार को एसडीओपी मंगल सिंह ठाकरे पुलिस बल के साथ तहसीलदार शत्रुघ्न सेना राजस्व अमले दल बल के साथ महाराणा प्रताप शासकीय सिविल अस्पताल पर रखी हुई दुकानों को हटाने के लिए पहुँचे तो वहाँ के दुकानदारों ने स्वयं को दुकानें हटाना शुरू कर दिया। तहसीलदार शत्रुघ्न सेना ने बताया कि कलेक्टर का आदेश है कि अतिक्रमण हटाया जाए, जिस पर कार्रवाई की जा रही है और दुकानदारों को शीघ्र दुकानें हटाने के निर्देश भी दिए गए थे। वहीं दुकानदारों का कहना है कि लघु दुकानदार हैं जो नगर पालिका के प्रतिदिन शुल्क जमा करते हैं और लंबे समय से आधिपत्य चला आ रहा है। वहीं पूर्व में शासन के निर्देश अनुसार उन्हें व्यवस्थित कराने का आश्वासन भी दिया गया था, लेकिन दुकानदारों का कहना है कि हमारी दुकानों के
ये अस्पताल की ज़मीन थी और अस्पताल द्वारा कई बार कलेक्टर महोदय, कमिश्नर महोदय को आवेदन दिए गए कि अतिक्रमणकारियों की वजह से हम बाउंड्री वाल नहीं बना पा रहे हैं और यहाँ की व्यवस्था में शांति में खलल होता है, इसलिए उन्हें हटाया गया।
खंडवा से हमारे संवाददाता अखिलेश ठाकुर की रिपोर्ट। खंडवा जिले में यूरिया को लेकर किसान इन दोनों जमकर परेशान हैं। किसानों का पूरा परिवार काम छोड़कर इन दोनों यूरिया के लिए लाइन में लगा है। पाँच से छह घंटे लाइन में लगने के बाद शनिवार को किसानों को बामुश्किल दो बोरी ही यूरिया मिल पाया है, जबकि उन्हें 20 से 25 बोरी यूरिया की जरूरत है। इंदौर नाके के पास सहकारी विपणन संघ के गोडाउन के सामने सुबह से ही किसानों की लंबी लंबी लाइन लगी है। वहीं कृषि विभाग के अधिकारी का कहना है कि जिले में यूरिया की कोई कमी नहीं है। 1500 टन यूरिया अभी आया है, जो सभी समितियों के माध्यम से किसानों को बांटा जा रहा है। जिले में किसान दो से तीन बोरियाँ यूरिया मिलने के कारण सहकारी समितियों के साथ निजी दुकानदारों के चक्कर लगा रहा है। ग्राम आमोदा में रहने वाले किसान पूरण सिंह नायक ने बताया कि उन्हें 20 बोरियों की जरूरत है। सुबह आठ बजे से लाइन में लगे हुए दोपहर 12 बज गए हैं, लेकिन अभी तक उनका नंबर नहीं आया है।
में अगर यूरिया नहीं पकेगा तो गेहूँ कैसे आएगा? किसान यूँ भी परेशान है। गेहूँ का टाइम है और किसानों को सबको बीस बीस पच्चीस पच्चीस बोरी यूरिया लग रहा है। ये क्या है, पचास पचास किलोमीटर से सुबह से आए बेचारे ठंड में किसान सब देखो ये लेन लगे हैं, तुम ही देख रहे हो नहीं।
तो यूरिया की बहुत ही दिक्कत चल रही है। अभी अगर यूरिया नहीं डाला गया यहाँ पे खेतों में तो उत्पादन क्षमता बहुत ही कम हो जाएगी। इससे किसानों को भी बहुत समस्या होगी। उसके बाद कि अगर गेहूँ का उत्पादन कम होता है तो लोगों के लिए भी दिक्कत है कि भाव बढ़ जाएँगे उसके।
रायसेन सुल्तानपुर से हमारे संवाददाता नईम खान की रिपोर्ट। सरकार बदलते ही प्रशासनिक अधिकारी नींद से जागे। सुल्तानपुर मौत बनकर दौड़ रहे डंफर पर नायब तहसीलदार अवधेश यादव की बड़ी कार्रवाई। रेत माफियों में मचा हड़कंप, डंफरों में मची भगदड़। पाँच डंफर की ये जब्त, बिना रॉयल्टी के दो, बिना कागज के दो ओवरलोड लेके जा रहे थे। सुल्तानपुर पुलिस चौकी जोड़ एनएच पर जब्त किए। थाना सुल्तानपुर परिसर में खड़े की जा रहे हैं, आगे की कार्रवाई जारी है। जतारा से हमारे संवाददाता नीरन चौबे की रिपोर्ट। 302 का आरोपी गिरफ्तार। मबई निवासी हरिनारायण अहरवार अपनी मामा की लड़की के फलदान में रात के समय किसी बात को लेकर विवाद हो गया था राकेश के बीच में और मारपीट हो गई थी। मारपीट के दौरान उसे अस्पताल ले जाया जा रहा था, जो कि रास्ते में उसने दम तोड़ दिया। उसके बाद वो फरार हो गया था। एससी एससी एक्ट मामले में दर्ज किया।
वहाँ मृतक हरनारायण और राकेश यादव का झगड़ा हो गया था। राकेश यादव ने उसको लाते वाते मार दी थी, उस पर से उसकी लाश समय मृत्यु हो गई थी। उस पर से अपराध क्रमांक दो सौ सतासी धारा तीन सौ दो के तहत पंजीबद्ध किया गया है थाना रिधोरा में। और आरोपी राकेश यादव को आज गिरफ्तार किया गया, जिसे जी आर पे भेजा जा रहा है।